दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे बेस्ट 43 इंच 4K Ultra HD TVs के बारे में साथी साथ मैं आपको बताऊँगा मेरी कौन सी recommended TVs हैं लेकिन उसके पहले जो लोग नए है नीचे दिया हुआ लाल सब्सक्राइब का बटन दबा दीजे और अपते बंदू के साथ जुड़ जाईए और रेगिलर वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन जरूर दबाईए दोस्तो मैं हूँ मनू आपका शॉपिंग बंदू लगे हाँच शुरू करते हैं दोस्तो अगर हम 19-20 का फरक है तो अगर आप इन तीनों ब्रैंट्स में से कोई भी टीवी खरीद नहीं है तो आपको ओर ओर ओल पिक्चर कॉलिटी एक्सपिरेंस बहुत ही बढ़िया होगा क्योंकि मैंने आप यह आपको डिस्क्लेमर दे दिया है तो शुरू करते हैं और शुरू करते हैं सोनी की टीवी से तो सोनी में करेंट्ली 43 इंच में आपको दो टीवी देखने को मिल जाती है X7500F और X8500F ये दो मॉडल्स आपको देखने को मिल जाते हैं दोनों में काफी similarities आपको देखने को मिल जाते हैं आपको local dimming feature यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा frame dimming है साथ ही साथ अगर हम इसके sound के बारव में बात करें तो यहाँ पे आपको दोड़ो TVs में 20W के sound output देखने को मिल जाते है 10-10W के दो speaker है Clear Audio Plus की sound technology यूज़ की गई है बहुत बढ़िया sound technology यह आपको sound output बहुत बढ़िया देखने को मिल जाता है 4 HDMI port देखने को मिल जाएंगे 3 USB port देखने को मिल जाएंगे 4 HDMI port HDMI 2.0 है जी हाँ HDMI 2.1 देखने को नहीं मिलता है 4 ports HDCP 2.2 compliant है इसमें से एक port आपको HDMI ARC port देखने को मिल जाता है साथ ही साथ अगर हम इसके operating system के बारे हम बात करें तो Android का Oreo आपको देखने को मिल जाएगा दोनों TVs में आपको Google Assistant है Google Home के devices Alexa support भी आपको देखने को मिल जाता है तो Alexa के भी devices आप अपने TV से connect कर सकते हैं तो काफी कुछ आपको देखने को मिल जाता है रिमोट में आपको Netflix का dedicated button है YouTube का dedicated button है और Android OS है तो आपको काफी धेर सारे apps भी देखने को मिल जाते हैं आप काफी कुछ apps Play Store से install कर सकते हैं जो इस TV के लिए अप्लिकेबल है install कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं काफी बढ़िया TV है काफी अच्छा processor यूज़ किया गया है काफी बढ़िया upscaling engine भी इन दोनों TV में देखने को मिल जाएगी अब फरक क्या है इन दोनों TV में और पहले बात करते हैं इन दोनों TV के prices के बारे में currently X8500 43 इंच का model market में आपको मिल रहा है 73,000 रुपीज में वहाँ पे X7500F आपको मिल जाता है करीबन 62-63,000 रुपीज में तो 10-12,000 का फरक है तो 10-12,000 में Sony आपको X8500 में आकर देख या रहा है तो यहाँ पे अगर हम देखें तो दोनों की picture quality में थोड़ा सा फरक है X8500 में Sony आपको tri-luminous display देता है हाला की दोनों TV आपको 8-bit color panel देते हैं लेकिन tri-luminous display technology से करीबन 10-bit के जो colors हैं आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं यान की 1 billion, 1 billion colors आपको X8500 में देखने को मिलेंगे तो हाला की दोनों TV आपको HDR10 और HLG support देते हैं लेकिन true HDR picture quality आपको X8500 में ही देखने को मिलेंगे क्योंकि यहाँ पे आपको 1 billion colors देखने को मिल जाते हैं तो यह major फरक है साथ ही साथ अगर हम frame rate और hertz के बाने में बात करें तो यहाँ X7500 आपको 50 hertz देता हैं वहाँ पे आपको X8500 आपको 100 hertz देते हैं तो आप में से जो लोग gamers हैं तो आख बंद करके X8500 पे ही concentrate कीजे क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत ही बड़िया gaming experience देखने को मिलने वाला है साथ ही साथ एक picture processor है जो आपको X8500 में देखने को मिल जाता है तो हाला कि आप 10 से 12,000 रुपे जादा देंगे लेकिन overall picture experience, gaming experience, movie viewing experience आपको X8500 में बहतर देखने को मिलेगा तो अगर आप Sony के fan हो और अगर आपको Sony की ही TV चाहिए 43 इंच में तो definitely 10-12,000 रुपे जादा दीजे 73,000 रुपीज थोड़ा सा जादा है लेकिन फिर भी मैं recommend करूँगा X8500 का model अब बात कर लेते हैं हम Samsung की TVs के बार में तो Samsung की currently market में आपको दो TVs देखने को मिल जाती है RU7100, RU7470 इस पर मैंने एक detailed वीडियो बनाया था जहाँ पर मैंने दोनों की picture quality को भी compare किया है यहाँ पर link आजाएगा आप जाके देख सकते हैं अगर मुझे एक थोड़ा सा summary देना हो उस वीडियो के वारे में तो यहाँ पर मैं कहूंगा कि RU7470 better quality है better picture quality देता है better TV as a whole आपको inbuilt set of box भी मिल जाता है जो एक छोड़ा additional benefit है आप ज्यादा price difference नहीं है 4-5,000 का price difference है लेकिन 4-5,000 में आपको ज्यादा better colors देखने को मिल रहे है ज्यादा rich colors देखने को मिलते हैं तो अगर आप Samsung की fan हो तो मैं आपको recommend कहूंगा RU7470 जिसकी market में करीबन price है 50-51,000 50-51,000 में देखा है उसकी market MRP जादा है जिसकी 50-51,000 में उसे बिखते हुए देखा है अब बात कर लेते हैं LG की TVs के बार में तो LG की currently 43 इंच में आपको 3 models देखने को मिलेंगे LG UK 6360, LG UK 6560, LG UK 6780 तीनों models में आपको IPS panel देखने को मिलता है तो अगर आपका room बड़ा है अगर आप कोने कोने में बैट के TV देखने वाले हैं अलग-अलग angles से तो वहाँ पे IPS panel बहुत काम में आने वाला है क्योंकि IPS panel का viewing angle best होता है तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है साथी साथ तीनों में आपको web OS देखने को मिल जाएगा तीनों में आपको 3 HDMI port, 3 USB port देखने को मिल जाते हैं साथी साथ आपको तीनों में बहुती बड़िया remote देखने को मिल जाते है magic remote, Netflix और Amazon Prime के dedicated keys है Google Assistant का support है Alexa का support आपको इन तीनों TVs में नहीं देखने को मिलता है तीनों TVs में आपको Edge LED देखने को मिल जाता है तो आपको local dimming feature इन तीनों TVs में नहीं देखने को मिल रहा है काफी बड़िया picture quality है, काफी बड़िया sound output है अगर हम sound के बारे में बात करें तो LG UK 6360 और 6560 में आपको 20W का sound output देखने को मिल जाएगा वहाँ LG UK 6780 एक मात्र एक TV है जहां पे आपको 30W का sound output वूफर्स, built-in वूफर्स के साथ देखने को मिल जाता है तो currently अगर आप 43 इंच TVs को compare कर ले हर एक brand की तो LG UK 6780 आपको best sound output देता है एक SC TV है जिसके साथ आपको home theater system या external speakers की मेरे सबसे जरुवत नहीं अगर आपका room छोटा है तो definitely LG UK 6780 आज के लिट में best sound output दे रहा है hands down अगर हम picture quality के बारें बात करें तो तीनों में आपको 8 bit का color panel है लेकिन LG UK 6560, LG UK 6780 ये दो models में आपको ultra luminance feature देखने को मिल जाता है तो ultra luminance से LG कहता है कि आपका contrast ratio है और brightness levels बढ़ जाते है और colors अगर हम बात करें तो जहां 8 bit panel आपको 16 million colors दे रहे हैं तो ultra luminance feature से आपको 1 billion colors देखने को मिल जाएंगे जो native 10 bit panel देता है तो यहां पर आपको 1 billion colors देखने को मिल जाएंगे LG UK 6560 और LG UK 6780 में और तीनों TVs HLG और HDR10 को support करते हैं लेकिन यहां क्योंकि इन दोनों TVs में आपको 1 billion colors देखने को मिल जाएंगे तो true HDR levels आपको UK 6560 और UK 6780 में ही देखने को मिलेंगे तो काफी बढ़िया TVs है यह भी अगर हम price के बारें बात करें तो LG UK 6360 currently आपको शाए 39,000 में मिल रही है लेकिन मैंने उसे 35,000 में भी बिकते हुए देखा है 34, 35,000 में भी बिकते हुए देखा है LG UK 6560 करिबन 42,000 में मिल रही है currently market में LG UK 6780 आपको 43,000 में मिल रही है तो दोस्तों अगर मुझे best LG की TV बोलनी हो तो यहाँ पे LG UK 6780 आपको best overall complete experience देगी हाला कि picture quality 6560 और 6780 का similar है लेकिन 6780 आपको better sound output देता है तो overall experience 6780 का better है तो अगर आप LG के fan हो तो 6780 model आप consider कर सकते है बहुत ही बढ़िया price है और best TV कहूंगा मैं इस price range में तो यह कुछ models थे जिसके बादे बात करना था अभी बात कर लेते हैं मैं कौन सी TV को recommend करूंगा अगर आपको एक 43 इंच की TV लेनी है तो यहाँ पे अगर हम value for money, price to quality ratio देखे कि आपको कितनी price में क्या quality मिल रही है तो hands down LG UK6780 मैं recommend करूंगा 43,000 रुपीज में आपको इतनी बढ़िया picture quality इतना बढ़िया IPS panel, इतना बढ़िया sound quality इतना complete package आपको और कोई TV नहीं दे रही है हाला कि Sony X8500 best TV है जितनी भी TVs के वाराना बात किया है यहाँ जितनी TVs के वाराना हमने नहीं बात किया है 43 इंच TVs में currently X8500 best TV in the market है जो trial luminous display आपको जो colors देता है आपको कोई TV नहीं देती है जो आपको 100 refresh rate दे रहे है 100 Hz का refresh rate currently 43 इंच में आपको कोई TV नहीं दे रही है तो hands down X8500 best TV है Sony की लेकिन अगर आप price को देखे तो 73,000 में वो TV मिलती है वहाँ पे LG UK 6780 आपको 43,000 में मिल रहा है तो 30,000 का फरक है almost 70% आप ज़्यादा price देने वाले है Sony की TV में और जहां मैंने पहले आपको disclaimer दिया था जो difference है 19-20 का है 19-20 का काफी लोग अगर नहीं वाने तो 18-20 का difference होगा picture quality में लेकिन इतना price difference मैं recommend नहीं करूँगा लेकिन फिर भी अगर आप price आपके लिए माहिने नहीं रखते है अगर आपको best TV ही लेनी है बेस टीवी है currently 43-inch models में और अगर आपको best overall package चाहिए value for money भी एक उसमें important factor है तो LG UK6780 को मैं recommend करूँगा जो 43,000 में आपको बहुत कुछ देता है तो यहाँ पर आप में से जो लोग 43-inch TV लेने का सोच रहे है और अगर आप confused है अगर आपका budget constraint है तो आप आप बन करके LG UK6780 ले सकते है यहाँ मैं एक और बात कहना चाहूँगा Samsung के तो RU जो series है वो 2019 के models है लेकिन जो मैंने Sony और LG के बारे में बात किया है यह सब 2018 के models है Sony के 2019 के models एक मेने में आने वाले है X8000G और X7000N2G यह दो नए model आने वाले है और वहाँ पे LG के UM7300, UM7600 के models भी आने वाले है हाला कि एक आद दुकानों में आपको दिख रहे भी होंगे लेकिन और मैंने एक detail वीडियो भी बनाया हूँ है UM7300 पे आपको यहाँ पे देख जाएगा लेकिन 43 इंच का model तभी आया नहीं था अभी market में आने वाला है तो एक मेने बाद मैं एक और वीडियो बनाऊँगा जहां पर यह मैं एक्स्ट्रा जो चार टीवी जिसके बार मैं बात कर रहा हूँ इन्हें भी compare करूँगा बाकी की टीवी से जिनके बार मैं बात कर चुका हूँ और वहाँ पर मैं आपको बताऊँगा कि बेस्टीवी वो टाइम पर क्या होगी लेकिन आज की डेट में यह टीवी यह दो टीवी मैं recommend करूँगा अगर आपको प्राइस कंस्टेंट नहीं है तो सोनी की X8500F और अगर आप एक value for money एक complete package लेने का सोच रहे हैं तो अगर आपको कोई सवाल है तो comment section में ज़रूर पूछे कोशिश करूँगा कि आपके सवालों का जवाब दू फिर मिलेंगे कुछ नए वीडियो में जैसिंग में हमेशा कहता हूँ Stay healthy, stay motivated, Jai Hin